हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं बनाने जा रही हूं सुपर सॉफ्ट नान की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और एकदम से टेस्टी बनकर तैयार होंगे। आपको देखते ही खाने का मन करेगा इनको, और बनाना तो बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाते हैं।
नान बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दो कटोरी भर कर के मैदा। ये तकरीबन 250 ग्राम के करीब मैदा लिया है, इसको हम डालेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। एक चम्मच डालेंगे हम पिसी हुई चीनी, और ये बारीक वाली चीनी है। और एक चम्मच इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के करीब सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल की जगह पे आप इसमें काले तिल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और एक चम्मच भर करके यहाँ पर डालेंगे बेकिंग पाउडर। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे धनिया। ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया है, एकदम से फ्रेश धनिया लीजिएगा। और इसके बाद इसमें डालेंगे दो चम्मच ये घी लिया है, इसकी जगह पे आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चार चम्मच यहाँ पर लेंगे हम दही। ये दही आप एकदम से फ्रेश लेना, खट्टी दही मत लेना। और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे यहाँ पर जो हमने तीन आलू लिए हैं, ये उबले हुए आलू हो और इसका मैंने कद्दूकस कर लिया। इसको अच्छे से मैश कर लीजिएगा, इसमें कोई भी गुठली नहीं रहनी चाहिए। और इन सभी चीज़ों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर हमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। जैसे ही हमारा इसमें आलू अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसमें हम डालेंगे हल्का गुनगुना सा दूध। ये मैंने हल्का सा गर्म कर लिया था, ये थोड़ा ही दूध लगेगा, बहुत ही कम, चार पाँच चम्मच के करीब। हमें दूध थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है और एकदम से सॉफ्ट आटा लगाना है। जिस तरह हम रोटी लगाते हैं ना, वैसा ही आटा लगाना, उससे थोड़ा सा सॉफ्ट ही लगेगा। ये आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। दूध इसमें थोड़ा ही इस्तेमाल कीजिएगा, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ही दूध डालना है, एकदम से ज़्यादा दूध मत डालिएगा। और इसको हमें चिकना बना लेना है मसल मसल के आटे को। इसके बाद देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसके ऊपर घी का इस्तेमाल करूँगी, जिससे कि हमारा आटा और भी सॉफ्ट बनेगा और चिकना बनेगा। इसको हम एक मिनट के लिए और मसल लेंगे। अच्छे से मसलते हुए हाथों की मदद से इसको चिकना बना लेना है और दस मिनट के लिए इसको हम रेस्ट पे छोड़ देते हैं। यहाँ पर हमारे आटे को 10 मिनट हो गए हैं रेस्ट करते हुए। इसको मैंने गीले कपड़े से ढक करके छोड़ दिया था। देखिए इतना सॉफ्ट लगाना है, दिख रहा है ना कि किस तरह का आटा लगाया मैंने। अब इसकी हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे। जिस तरह हम रोटी बनाते हैं बिल्कुल वैसी ही हमें लोइयाँ बनानी है, उससे ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है। बाकी आप अपने हिसाब से जो भी शेप इसको देना चाहें दे सकते हैं। यहाँ पर सारी की सारी लोइयाँ मैंने बना ली है।
अब हम यहाँ पर नान बना लेते हैं। इसके लिए हम थोड़ा सा यहाँ पर सूखा मैदा लेंगे। इसको इस तरह से सूखे मैदे में लोई को हम लपेट लेंगे क्योंकि इससे चिपकेगी नहीं जो हमारा नान बनाएंगे हम। इसको इस तरह से हाथों से हल्के हल्के हाथ से दबाकर पहले थोड़ा सा वो कर लेंगे। उसके बाद हम इसको बेलन की सहायता से रोटी की शेप दे लेंगे। आप इसकी जगह पे लंबे बनाना चाहते हो, जो भी शेप के नान बनाना चाहते हो वो बना सकते हो। मैंने इसे एकदम से रोटी की तरह ही रखा और इसी साइज़ का बनाया है। जो भी साइज़ आप बड़ा छोटा बनाना चाहते हो उसी तरह से बना लीजिए। यहाँ पर इसी तरह से मैं सारे के सारे नान बना लूँगी। देखिए यहाँ पर हमारे सारे नान बनकर तैयार हो गए हैं। इसके बाद हम इसको तवे पर पकाने के लिए चलते हैं। यहाँ पर तवे को मैंने गरम कर लिया है। तवे को हमें यहाँ पर मीडियम गैस पे ही रखना है और इसको हमें पकाना है। जैसे ही हमें एक साइड से सिक जाएगा इसको पलट लेंगे हल्का सा और उसके बाद हमें दूसरी साइड से भी इसको पका लेना है। दूसरी साइड से भी इसको ज़्यादा नहीं पकाना और गैस की फ्लेम को यहाँ पर हमें मीडियम ही रखना है और मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। इसके बाद हम इसको पलट देते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा दूसरी साइड से भी जो नान है अच्छे से पक चुका है। अब इसको हम तवे के ऊपर ही सेकेंगे। इस तरह से कोई भी कपड़ा ले लीजिए और कपड़े की सहायता से आप इसको हल्के हल्के हाथों से दबाइएगा।
देखिए कितने अच्छे नान बनकर तैयार हुए, एकदम से गुब्बारे की तरह फूले हैं। इसी तरह से हमारे सारे के सारे नान बनकर तैयार हो गए हैं। कपड़े की सहायता से इनको दबा दबा के फुलाइएगा, जिससे कि आपके सारे के सारे नान फूलेंगे। यहाँ पर देखिए हमारे नान एकदम से सॉफ्ट बनकर तैयार हुए। अब हम यहाँ पर लेंगे मक्खन। आप मार्केट वाला मक्खन भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने घर पर ही बनाया हुआ मक्खन लिया है। इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी और इसको हम अच्छे से मेल्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा देखिए जो मक्खन है अच्छे से मेल्ट हो गया है। इसमें डालेंगे हम छः सात ये लहसुन की कलियों को मैंने कूट कर लिया है, वो आप इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं। इसमें इसको ऐड करेंगे। अब यहाँ पर लेंगे बारीक कटा हुआ धनिया। इन सभी चीज़ों का अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इन सब चीज़ों को हम अच्छे से यहाँ पर नान के ऊपर अप्लाई करते जाएंगे। एक के बाद एक नान इस तरह रखते जाएंगे और सारे नान पे हम इसी तरह से बटर को अप्लाई कर देंगे। तो लीजिए यहाँ पर सुपर सॉफ्ट नान बनकर तैयार हैं। Aloo naan, Butter naan, Garlic naan, तीनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन आपको एक ही नान में मिलेगा और एकदम से सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं। मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ, एकदम से गुब्बारे की तरह अंदर से एकदम से सॉफ्ट बने हैं। इसे आप किसी भी सब्जी के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye.